आप देख रहे हैं Hamara Bharat. नरेंद्र मोदी से बड़े बड़े दिग्गज नेता खौफ खा रहे हैं। जी हाँ, पीएम मोदी से सिर्फ दुश्मन देशों को ही खतरा नजर नहीं आ रहा है, बल्कि मोदी के विपक्षियों को भी अब मोदी से हार का डर सता रहा है। ऐसा हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि जो Congress मुसलमानों के बल पर अक्सर चुनावी मैदान में उतरती है, अब उसने अपने रास्ते बदल दिए हैं। दरअसल Congress की bharat jodo yatra से एक तस्वीर सामने आई थी। उस तस्वीर पर सोशल मीडिया में खूब बवाल मचा था, जिसमें राहुल गांधी के साथ bharat jodo yatra में मुस्लिम, सिख, ईसाई अपनी धार्मिक वेशभूषा में थे, लेकिन हिंदू धर्म के वेशभूषा में कोई उस तस्वीर में नहीं दिखाई दिया था। अब उसी Congress ने बीजेपी की ही नीतियों पर चलने का प्लान बनाया है। दरअसल Congress के दिग्गज नेता और देश के पूर्व रक्षा मंत्री ए के एंटनी ने हिंदुओं के बारे में ऐसा बयान दिया है जिसको सुनकर आप हैरान हो जाएंगे। Congress को पीएम मोदी से इतना डर लग रहा है कि जिस हिंदू को वो हमेशा दरकिनार करते रहे, अब उसी को अपना ट्रंप कार्ड बनाना चाहते हैं। एंटनी के बयान पर बीजेपी ने Congress पर एक बार फिर से हमला बोला है, लेकिन उससे पहले आप जान लीजिए कि ए के एंटनी ने हिंदुओं के बारे में Congress कार्यकर्ताओं से क्या कहा, जिसको लेकर पार्टी सवालों के घेरे में है। ए के एंटनी ने Congress स्थापना समारोह के कार्यक्रम में कार्यकर्ताओं से कहा कि वो केवल सॉफ्ट हिंदुत्व ना दिखाएं, तिलकधारी हिंदुओं को भी अपने गले लगाएं। एंटनी ने कहा कि सिर्फ अल्पसंख्यकों को साथ लेकर चलने से ही काम नहीं बन सकता। उन्होंने कहा कि हिंदुओं को Congress कार्यकर्ता अपने से अलग ना होने दें, मंदिरों को दूर ना करें, ऐसा करके ही मोदी सरकार को हटाया जा सकता है। ए के एंटनी के इसी बयान पर बीजेपी के प्रवक्ता शहजाद पूनावाला ने Congress को आड़े हाथों लिया है। शहजाद ने कहा है कि Congress वोट के लिए कुछ भी कर सकती है। Congress के नेता ही भगवत गीता को जिहाद से जोड़ा करते थे। Congress के नेता ही हिंदुत्व की तुलना आतंकी संगठन आईएसआईएस और बोको हराम से भी की थी। शहजाद ने कहा कि Congress के राज में ही हिंदू आतंकवाद और भगवा आतंकवाद की बातें कही गईं। Congress के बड़े नेता ए के एंटनी के बयान से साफ हो गया है कि पार्टी एक खास वर्ग और एक खास धर्म को ही खुश करने की कोशिश करती रहती है। Congress को अब मंथन करना चाहिए कि वो वर्ग विशेष को खुश करने की पुरानी राह पर चलती है या फिर सभी को साथ लेकर चलना चाहती है। तो वहीं बीजेपी नेता अमित मालवीय ने भी राहुल गांधी पर हमला किया। उन्होंने एंटनी के संबोधन को शेयर किया और लिखा कि Congress के लिए भारतीय भारतीय नहीं है, उनके लिए बहुसंख्यक और अल्पसंख्यक हैं, हिंदू और मुस्लिम में विभाजित हैं। यूपीए सरकार में रक्षा मंत्री रहे ए के एंटनी कहते हैं कि Congress को मोदी सरकार को गिराने के लिए हिंदुओं के समर्थन की जरूरत है।
अल्पसंख्यकों का समर्थन पर्याप्त नहीं है। मोदी को हराने के लिए Congress को आखिर हिंदुओं की जरूरत पड़ ही गई। आखिर Congress को समझ आ ही गया कि हिंदुस्तान में रहकर हिंदुओं को नज़रअंदाज नहीं कर सकते हैं। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आप ए के एंटनी के बयान पर क्या सोचते हैं कमेंट में बताइए, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमें सब्सक्राइब और फॉलो ज़रूर करें। धन्यवाद।